यार chole bhature तो खाने में किसको नहीं अच्छे लगते, इतने यम्मी लगते हैं ना। तो मैंने सोचा आज मैं chole bhature बनाती हूँ। तो सबसे पहले छोले बनाने के लिए मैंने काबुली चने को क्या किया, पानी डालकर थोड़ा उबाल लिया। उसके बाद फिर मैंने मसालों की प्रिपरेशन की, प्याज डाला, दो इंच अदरक का टुकड़ा डाला, लहसुन डाला और हरी मिर्ची डाल दी और थोड़ा सा जीरा और थोड़ा सा काली मिर्च ज़रूर डालें। इसको डालने के बाद मैंने इसको अच्छे से ग्राइंड कर लिया, बहुत फाइन ग्राइंड नहीं किया, नॉर्मल ग्राइंड किया उसको। उसके बाद फिर मैंने, मेरे तो चने उबल गए थे, फिर इसके बाद मैंने तड़का दिया किसका, कैमरा मेरा बंद हो गया था तो मैंने तेज़ पत्ता, बड़ी इलायची, जीरा और थोड़ा सा हींग का तड़का दे दिया और दालचीनी भी डाला है। उसके बाद फिर मैंने इसमें सारे मसालों को ऐड कर दिया है और मसाले ऐड करने के बाद अच्छे से पकाया। उसके बाद फिर इसमें एम डी एच का किचन किंग मसाला डाला जो कि बहुत अच्छा लगता है, धनिया डाला, थोड़ा सा गरम मसाला, थोड़ा सा हल्दी और नमक भी डाला ताकि मसाले पक जाएं। जब ये मेरे मसाले पक गए फिर इसके बाद मैंने इसमें चार बड़े टमाटर पीस कर रखे थे तो मैंने उसको डाल दिया। डालने के बाद ध्यान रखिए आपको मसालों को बहुत ही अच्छे से पकाना है जब तक इसमें तेल ना निकल जाए। फिर उसके बाद मेरे मसाले पक गए तो चना और पानी डालकर मैंने क्या किया, इसको बंद करके पका लिया और धनिया पत्ता डाल दिया। तो छोले तो मेरे रेडी हो गए यार। अब भटूरे बनाने के लिए मैंने एक बोल लिया और दो बोल मैदा लिया और फिर उसी बोल से मैंने जो है वन फोर्थ बोल मैंने सूजी लिया, वो भी डाल दिया। डालने के बाद मैंने करीबन हाफ बोल कर्ड लिया, सेम बोल मैंने लिया है। उसके बाद मैंने नमक लिया। फिर ये तीन बड़े पोटैटो थे उबले हुए थे, इनको मैंने अच्छे से मैश कर लिया था और वन फोर्थ स्पून मैंने इसमें बेकिंग सोडा डालकर इसको बिना पानी डाले गूँध लिया और फिर ढककर रख दिया। फिर मैंने भटूरे बनाने के लिए इसकी पेड़े काटे। पेड़े काटने के बाद इसमें थोड़ा सा मैदा लगा लगा कर इसको बेल दिया। बेलने के बाद देखिए मैंने इसको बिल्कुल गोल शेप में बोला बेला है। आप चाहे तो ओवल शेप में भी बेल सकते हैं क्योंकि इसका शेप आप डिफाइन कर सकते हैं। इसके बाद फिर मैंने इसको तल लिया। तलने के बाद देखिए कितने फूले फूले भटूरे बन रहे हैं। इसको दोनों साइड में थोड़ा ब्राउन होने तक तल लूँगी ताकि थोड़ा पके हुए हो जाए ये। उसके बाद फिर ये मेरे भटूरे रेडी है। फिर मैंने chole bhature सर्व कर दिए। देखिए कितने यम्मी टेम्पटिंग दिख रहे हैं ये।